Hello friends, welcome back to my channel Neha's kitchen. आज मैं आपके लिए लाई हूँ एक पराठे की रेसिपी जो बहुत ही आसानी से आप बना सकते हैं बिना आटा गूंधे और बिना बेले। तो चलिए जल्दी से बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हमने यहाँ लिया है एक बड़ा बाउल, इसमें डालेंगे 1 कप गेहूं का आटा। आप यहाँ पर मैदे का भी यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम कुछ वेजेस डालेंगे। 2 टेबल स्पून ली है बारीक कटी हुई प्याज, 2 टेबल स्पून लिया है टमाटर बारीक कटा हुआ, 2 टेबल स्पून लिया है बारीक कटा हुआ हरा धनिया, 3 हरी मिर्चें ली है जिसे हमने बारीक कट कर लिया है, 2 टेबल स्पून लिया है शिमला मिर्च। ये सब हम इसमें डाल देंगे। अब हम डालेंगे half teaspoon chilli flakes, 1 teaspoon डालेंगे नमक। नमक और हरी मिर्च को आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं, कम या ज़्यादा। और यहाँ जो मैंने टमाटर डाले हैं इनके बीज पहले ही निकाल दिए थे। अब हम इसमें डालेंगे 3 अंडे। एक एक करके अंडा फोड़ेंगे और इसमें डालेंगे। अब हम सारी चीज़ों को मिला लेंगे। ये देखिए कितनी आसानी से हमने अंडों को आटे में मिला लिया है। यहाँ हमने 1/3 कप पानी लिया है। अब हम बैटर को घोलते जाएंगे। ज़्यादा पतला बैटर नहीं बनाना है, इसलिए थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे। तो यहाँ पर मैंने दोबारा से 1/3 कप पानी और डाला है, यानी कुल मिला के 1 कप से थोड़ा सा कम पानी डाला है। अगर आप एक साथ पानी डाल देंगे तो बैटर ज़्यादा पतला हो जाएगा। ज़्यादा पतला हो जाएगा तो पराठे बनेंगे नहीं। फिर कहेंगे आप नेहा आपने बताया नहीं, नेहा ने शुरू में बताया था एक साथ पानी मत डालना। तो देखिए हमने यहाँ बैटर को अच्छे से घोल लिया है। बढ़िया हमारा बैटर बनकर तैयार हो चुका है। अब हम इसे 10 मिनट के लिए कवर करके रख देंगे। 10 मिनट हो गए हैं। बैटर को हम एक बार मिक्स कर देंगे और हम इसकी कंसिस्टेंसी चेक कर लेते हैं। अगर आपको यहाँ पर बैटर की कंसिस्टेंसी गाढ़ी लगती है तो आप यहाँ पर थोड़ा सा पानी ऐड कर दें। तो देखिए यहाँ पर इस तरह की कंसिस्टेंसी होनी चाहिए, ना तो ज्यादा पतली और ना ही ज्यादा गाढ़ी। आप देख भी सकते हैं। गैस पर हमने एक पैन रख दिया है। अब हम इस पर ब्रश की मदद से ऑयल लगा देंगे। अगर आपके पास ब्रश ना हो तो आप ऐसी ही ऑयल डाल के चारों तरफ फैला दें। बैटर को डालने के लिए हम इस तरह का चम्मच यूज करेंगे जो कि हर घर में अवेलेबल होता है, या फिर आप मेजरिंग कप भी ले सकते हैं। इसे पराठे इक्वल साइज के बनेंगे। आप यहाँ पर 1/3 कप यूज कर सकते हैं। ऑयल गर्म हो गया है। बैटर को एक बार करेंगे मिक्स। एक बार में हम यहाँ पर 2 चम्मच का इस्तेमाल करेंगे। 2 चम्मच से ज्यादा नहीं करेंगे वरना ये पराठे मोटे हो जाएंगे। तो यहाँ पर इस तरह से अच्छे से फैला देंगे बैटर को। गैस की फ्लेम लो रखनी है। जब ये ऊपर से सूखने लगे तो गैस की फ्लेम मीडियम कर देंगे।
तो आप देख सकते हैं ऊपर से ये हल्का सा सूख गया है। अब हम ब्रश की हेल्प से ऑयल लगा देंगे हल्का सा इस तरह से। अब हम इसे टर्न कर देंगे। अब हम इसे हल्का सा प्रेस करते जाएंगे। जिस तरह से हम पराठे बनाते हैं और सेकते हैं उसी तरह से हमें ये सेकने हैं। आप देख सकते हैं पराठे का कितना अच्छा गोल्डन कलर आया है, मार्क्स मार्क्स भी आ गए हैं। इस तरह से देखिए, आप देख भी पा रहे होंगे। अब हम दूसरी तरफ से भी दबा दबा कर प्रेस करके पका लेंगे। देखिए paratha बनकर तैयार है। इसी तरह से हम सारे पराठों को बना लेंगे। आप देख सकते हैं कितना बेहतरीन इस पर कलर आया है। बहुत ही आसानी से हमने ये paratha बनाकर तैयार कर लिया है। ना तो हमें आटा गूंदना पड़ा और ना ही बेलना पड़ा, ऑयल भी नहीं लगा ज्यादा। स्वाद में भरपूर anda paratha बनकर तैयार हो गया है। बहुत ही आसानी से anda paratha बनाकर हमने तैयार कर लिया है। मैंने इसे सर्व किया है टमाटो केचप और ग्रीन चटनी के साथ। नाश्ते में आप बना सकते हैं या शाम के नाश्ते में बना सकते हैं। आप फटाफट से बहुत ही ज़बरदस्त ये रेसिपी बना सकते हैं। ज़रूर ट्राई करिएगा आप ये रेसिपी। बहुत ही सॉफ्ट बने हैं पराठे, आप देख सकते हैं इसका टेक्सचर। तो ज़रूर ट्राई करिएगा। वीडियो कैसी लगी हमें ज़रूर बताइएगा और अगर वीडियो अच्छी लगी है तो शेयर ज़रूर करिएगा, लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए गुड बाय, अपना ख्याल रखिएगा।